गुरू गोबिन सिंग जी दा जीवन काल बहुत लंबा नहीं सी, प्रंतु अकटनावा नाल इतना परपूर सी, कि उनानू शायद ही कदे अराम मिल्या होवे। नेकी नू बचाउना ते बदी नू नश्ट करना उना दे जीवन दा मनोरत सी। इस मनोरत दी पूर्ती ले उनानू इस गाल दी लोड पई कि अपने पैरो कारानू सैनिक अखलाकियत जजबाती तोरते त्यार करन। इस कारवाई कार के गुरू सहिब दा उना सब ना लोका नाल टाकरा होया जड़े उना दे देश पक्ती दे कमा कारानू पसांद नहीं सान कर दे। अते इस दे सिटे वज्जों उनानू बहुत सारियां लडाईयां वीच जुटना पया। उना दे पहली लडाई पॉंटा सेप तो छे मील उत्तरवाल पंगानी दे स्थान ते स्तंबर 1688 वीच होई। एई यूद स्री नगर गडवाल दे फतेशा आते उस दे साथियां दे विरूद लड़या गया सी। गुरु जीनू एक महान वीजे प्राप्त होई पर उना ने इस जित तो कोई इला काई लाब नहीं उठाया अते लागपग उसे वेले ही अनानपूर नू मुड़ पए। कोई डेड साल पिच्छों गुरु जीने नदौन दे यूद वीच पाग ले आते मुगल हमलावर अलफ खान दे विरूद राजा पीमचन अते उसे साथियां दी जित प्राप्त करन वी सहायता कीती। इस तो उपरांत कई वर्यां तक शांती बनी रही। 1694 इसवी दे आंत वीच कांगड़े दे फौजदार दिलावर खाने अपने पुत्तनू अनानपुर ते हमला करन ली पेजिया परो कुझ ना कार सक्या। जदो उस दे आउन बारे गुरु साहिब नू पता लगा अते उस दे टाकरे ले यो बाहर निकले तां दुश्मन दिल चाड़ गए अते मैदान विच्चो पाज गए। 1696 वी शहजादा मुख्जम दे कमांडर मिर्जा बेग ने हमला किता। इस मौके ते वी कोई जेही लडाई ना होई जिस विच गुरु से पाग लें दे। 1699 वी तो बाद लडाईयां दा एक नमा दोर चाल पया। जिना विच्चो बहुतियां दा निशाना अनानपूर सी। गुणडी पहाडी राजयां खास करके कहलूर अते हिंडूर दे राजयां ने हला बोलन विच पहल की थी। इस तो पिछो पहाडी राजयां दी बेंती थे सरहांद दे मुगल फौजदार दियां फौज़ां भी शामिल हो गईयां। एक मौके ते गुरु सहीब नो गुरु सहीब नानदपूर वापस आ गए अते उत्थो कुरुक शेत्रावाल चले गए। जदों उत्थो वापस मुड़े ता चमकौर दे स्थानते उना उपर अचानक हला बोल दिता गया। पर एह हमला अकार्थ सिध होया क्यूंकि हले वाली मुगल सैना दा नेता गुर गुरु सहीब नानदपूर परतनते वी सुख दा साना लेन दिता गया। वैरिया ने अनानदपूर नो मुड केर लिया। गुरु सहीब काफी समय लई अगों डटे रहे पर आंत वीच उना नानदपूर छड़नते मजबूर होना पया। जदो गुरु सहीब दे साथी सरस दर्या पार करन वी सफल हो गे। पर दुश्मना ने बड़ी द्रिडता नाल गुरु जी दा पिछा कीता। अगला टाकरा स्तारं सो पांच इसवी दे अखीर वीच चमकौर दे स्थानते होया। दुश्मना दी बहुत वड़ी गिंती दे मुकाबले वीच गुरु सह पास बहुत थोड़े सिक सन। इस लई उना विच्चो बहुत सारे उत्थे ही शहीद हो गे। पर तामी गुरु जी अते उना दे कुछ निकट वरती दुश्मना दियां सफा विच्चो लांग के तोर मालवे वीच बुजन वी सफल हो गे। पर हाले वी दुश्मन उना दा क्या सुछ पर झाले वीच राय।